उस्टेलिया के डेविड वोर्णर ने पाकिस्तान के खिलाब दूसरे टेस्ट मैच में तीरा सतक लगा कर एक बड़ा काहनामा किया है वैसे किसी भी बल्लेबाज के लिए तीरा सतक लगाना अपने आपने एक उपलब्जी होती है बड़ी उपलब्दी होती है भारत के लिहास से अगर बात करें तो करुण नायर और विरेंदे सहवाग उनसे पहरे दो तीरे शतक लगाए थे पिछले कुछ टेस्ट मैच वे की अगरबात करें लेकिन जिस तरह से दूसरे टेस्ट मैच में डेविट वोर्णर ने बल्लेबाजी की है वो कह सकते हैं कि उन्होंने एक आक्रामक पारी खेली यासिर सहा जो की एक कहें तो पाकिस्तान के ऐसे गेंदबाद जिसने इस्टेव रन रेट से उन्होंने उनकी गेंदबण बनाया और कहें तो उनका करियर बेगार दिया लेकिन डेविट वोर्णर के इस तीरे स्टक के बाद एक सवाल खड़े होने लगे थे कि 335 संद पर डेविट वोर्णर नाबाद रहे उस समें टिमपेन जो उस्टेलिया एक अप्ता को जल्दी तोर देते ये सबसे ये कई आलोचना ही होने लगे थी ये सवाल उटने लगे थे लेकिन अब इन सवालों पर डेविट वोर्णर खुद सामने आया है उन्होंने बोला है कि कि किसी भी टीम का पारी घोशित करने का जो एक समय होता है वो त्य होता है और जो एक योजना होती है टीम की कि हमें का पारी घोशित करनी है वो तै होती है तो डेविट वोर्णर ने बताया कि टिम्पेन की भी योजना तै थी कि हमें उस समय पारी घोशित करनी है लेकिन उन्होंने बोला कि टिम्पेन ने मेरी मदद की है एक रिकॉर्ड को तोड़ने में दर तो एक कप्तान अगर आपको पहले बोल देता है तो फिर जाहिर तोर पर खिलाडी उसमें कुछ कह भी नहीं सकते तो टिंपेन ने लेकिन जब वह वक्त हो गया और डेविड वोर्नर उसमें 334 अन पर थे और 334 पर एक रिकोर्ड लटका हुआ था नसर ब्रैंडमन और मार्क टेलर दोनों ही 334 अन पर बना चुके हैं उस्ठीले की तरफ से तो ऐसे में सबसे बड़ा सवाल यही ख़़ा हो र आलोचक थे जो ही आलोचना कर रहे थी कि टिंपेन ने उन्हें 400 नहीं बनाने दिये ब्रैंड लारों को रिकोर्ड नहीं तो नहीं तो डेविड वोर्नर ने खुद बोला है कि मुझे रिकोर्ड से मतलब नहीं है लेकिन एक पारी घुशित करने की टीम की रणनीती होती है मैं भी एक खिलाडी हूँ टीम का मुझे भी ये पता था कि कब पारी घुशित होनी और मुझे कितने बना सकता हूं तो इस तरह की वैसे कई आलोचना ही लगातार होती रहती है एक बार कहें तो सचिन तेंदूलकर को भी 12 सतक से पहले पारी घुशित कर दी थी रहूल पारी घुशित करने के बाद यह हो गया था तो उसको ऐस्टेलिया का फाइदा भी और ने बताया कि हमारी रणनीती यह थी तीम की कि मोसम खराब था और मोसम का हमारे तेज गेंदबाद फायदा उठा सकते थे हम चाहते थे कि जल्दी से जल्द विकेट चटकाएं और हमा लेकिन वो घुश्टेलिय की तरफ से सरवाधिक रन बनाने वाले खिलाडी बज चुके हैं तो यह बड़ी बात है और यह कप्तान के तोर पर टिमपेन के लिए एक बड़ा बयान है डेविद वोनर काउन के खिलाडी का तो यह बड़ी खबर है और जो हमने आपको बताई ह है बाकि लगातार खबर लगातार है क्रिकेट से जोड़ी हम आप तक पहुंचाते रहते हैं क्रिकेट से जोड़ी तमाम खबरों के लिए हमाई चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें शेयर करें तमस्कार